हाँ जी दोस्तों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूँ भाई सब बढ़िया होंगे। इस वीडियो में दोस्तों बात करेंगे कोलकाता और हैदराबाद के बीच में आईपीएल का जो मैच नंबर 19 खेला जाएगा, डिटेल में कवर करेंगे। एक वीडियो ऑलरेडी बना चुका हूँ जिसके अंदर वेन्यू के stats, head to head stats या फिर भाई प्लेयर की जो रिसेंट फॉर्म रही है वो किस प्रकार की रही, वो सारी चीज़ें हमने कवर कर रखी है। तो वो वीडियो आपको हमारे चैनल पर जाओगे सबसे टॉप में मिलेगा, जाके देख सकते हो। ये रहेगी दोस्तों सेकंड वीडियो। यहाँ पे हम लोग बात करेंगे बैट्समैन वर्सेज बॉलर्स के मैचअप्स के बारे में, यानी कि कौन से गेंदबाज ने किस बल्लेबाज को कितनी बार आउट कर रखा है, तो वो चीज़ आपको मैं इस वीडियो में बताऊंगा। कोई भी मैचअप्स आपको किसी भी प्लेयर के बिल्कुल मिस नहीं करने, क्योंकि जब भी आप लोग अपना यहाँ पे स्मॉल लीग का या फिर ग्रैंड लीग का टीम कॉम्बिनेशन बनाओगे, ये मैचअप्स आपकी काफी हेल्प करेंगे और आप लोग एक बढ़िया टीम बना के इजीली विन कर पाओगे। ठीक है, तो कंप्लीट वीडियो देखना। चैनल पर नहीं हो तो सबसे पहले तो यार सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आप लोग जरूर से ऑन कर लेना। किसी भी मैच की वीडियो आपको बिल्कुल भी मिस नहीं करनी है। टेलीग्राम के साथ में नहीं जुड़े हो तो भाई Telegram Channel हमारा जरूर ज्वाइन कर लेना। इसी वीडियो के comment सेक्शन में और आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दोनों जगह पर लिंक मिल जाएगा। तो उसके बाद में कोई भी अपडेट्स होगी, फाइनल टीम में चेंजेस होंगे, आपको सारी अपडेट्स Telegram Channel पर मिल जाएंगे, तो जरूर आप लोग ज्वाइन कर लेना। मैच की बात करें दोस्तों, वेन्यू रहेगा ईडन गार्डन्स कोलकाता का। ठीक है, कोलकाता के अंदर वेन्यू आपको देखने को मिलेगा, यानी कि कोलकाता नाइट राइडर्स का होम वेन्यू रहने वाला, थोड़ा सा फेवर में चीजें उनके जा सकती है। बाकी ये वाले जो वेन्यू स्टेट्स आप लोग देखोगे, ये ऑलरेडी मैं आपको पहले मैच के वीडियो है, सॉरी जो फर्स्ट वीडियो उसके अंदर सारी चीजें कवर कर चुका हूँ, पूरे स्टेट्स बता चुका हूँ। यहाँ पे हम लोग नीचे चलेंगे, मेन जो चीज आएगी बैट्समैन वर्सेज बॉलर्स के मैचअप्स, इनके बारे में बात करते हैं। सबसे पहले बात करेंगे दोस्तों कोलकाता नाइट राइडर्स के बल्लेबाजों की हैदराबाद के बॉलर्स के सामने किस प्रकार के परफॉर्मेंस होते हैं। अगर मैं गुरबाज की बात करूंगा, बाकी किसी गेंदबाज के सामने इन्होंने अब तक फेस किया नहीं है, क्योंकि ज्यादा टी ट्वेंटी मैचेस इंडियन बॉलर्स के सामने इन्होंने नहीं खेले। भुवनेश्वर के सामने सिर्फ एक ही गेंद खेली और अपनी पहली गेंद के अंदर इन्होंने अपना विकेट दिया था। एक गेंद में एक रन से एक बार आउट हो चुके, लेकिन ये थोड़े से मैचअप्स मुझे गलत दिख रहे हैं, शायद यहाँ पे टाइपिंग के अंदर गलती हुई है। ठीक है, बाकी उतने कुछ खास आंकड़े हैं नहीं। नीचे आओगे दोस्तों, यहाँ से बात करेंगे जो मेन चीज स्टार्ट होगी वेंकटेश अय्यर से। ठीक है, वेंकटेश अय्यर की बात करूंगा, भुवनेश्वर के सामने सत्रह गेंद में चौदह रन से अब तक आउट हुए नहीं। जेनसन के सामने आठ गेंद में दो रन से एक बार आउट हो चुके, यानी कि लेफ्ट हैंडेड, यानी कि लेफ्ट आर्म फास्ट जो गेंदबाज रहेगा वो शायद यहाँ पे वेंकटेश अय्यर को थोड़ा सा परेशान जरूर कर सकता है। उमरान मलिक तीन गेंद में तीन रन से आउट नहीं कर पाए। नटराजन के सामने एक ही गेंद में एक बार आउट हुए। अब देखो आपको थोड़ी सी कमजोरी यहाँ पे जो है वेंकटेश अय्यर की दिखेगी। यानसेन की बात करूंगा जो कि आपको लेफ्ट आर्म फास्ट गेंदबाजी करते दिखेंगे, नटराजन जो कि आपको लेफ्ट आर्म फास्ट गेंदबाजी करते दिखेंगे और वेंकटेश अय्यर देखोगे दोनों लेफ्ट आर्म फास्ट गेंदबाजों के सामने एक एक बार अपना विकेट ऑलरेडी दे चुके हैं। जबकि अगर मैं राइट आर्म फास्ट गेंदबाज के सामने या भुवनेश्वर या फिर मलिक के सामने बात करूंगा, इनके सामने आउट नहीं हुए, यानी कि लेफ्ट आर्म फास्ट या फिर लेफ्ट आर्म मीडियम के सामने वेंकटेश अय्यर के विकेट जाने के चांसेस बनेंगे। स्टार्टिंग में गेंदबाजी आपको यानसेन करते हुए दिखेंगे, जिन्होंने लास्ट मैच में भी स्टार्टिंग में अच्छी गेंदबाजी करते हुए विकेट्स निकाले, तो स्टार्टिंग में इनका जो गेंद रहेगा वो आपको अच्छा खासा स्विंग करता हुआ भी दिखेगा। ठीक है, तो Venkatesh Iyer versus left arm fast गेंदबाज किस प्रकार की परफॉर्मेंस रहेगी वो देखने लायक चीज रहेगी। बाकी सुंदर मार्कंडे या फिर एडन मार्करम के सामने अब तक इन्होंने गेंदें नहीं खेली है। उसके बाद में नीचे चलेंगे दोस्तों, यहाँ से बात करते हैं भाई नीतीश राणा की। नीतीश राणा के स्टैट्स आप लोग देख पाओगे, भुवनेश्वर के सामने पैंतीस गेंद में उनतालीस रन से दो बार आउट हो चुके हैं। उमरान मलिक के सामने उन्नीस गेंद में सोलह रन से एक बार आउट हो चुके हैं। नटराजन के सामने इकतीस गेंद में सत्तावन रन से दो बार आउट हो चुके हैं। सुंदर के सामने उन्नीस गेंद तेईस रन से दो बार आउट हो चुके हैं। मार्कंडे के सामने चौदह गेंद में बीस रन से अपना विकेट नहीं दिया। अब यहाँ पे एक चीज आपके सामने बिल्कुल क्लियर है, नीतीश राणा के जो स्टैट्स है वो हर गेंदबाज के सामने उतने खास है नहीं। अगर मैं SRH के गेंदबाजों की बात करूंगा, भुवनेश्वर के सामने दो बार आउट हुए, मलिक के सामने एक बार, नटराजन के सामने दो बार, सुंदर के सामने दो बार, यानी कि आज के मैच में नीतीश राणा के कहीं का कहीं ना कहीं चलने के चांसेस थोड़े से कम रहेंगे। तो आपके लिए जो पहली टिप रहेगी ग्रैंड लीग के अंदर आप लोग नीतीश राणा को अपनी टीम से ड्रॉप करके चल सकते हो। देखो एक चीज ध्यान रखना, बिल्कुल आपको हंड्रेड परसेंट मैचअप्स के बेस पे भी टीम नहीं बनानी है, कम से कम आप लोग अस्सी से पिचासी परसेंट यूज मैचअप्स का करो। अगर आपको प्लेयर ज़्यादा बढ़िया लगता है तो भाई मैचअप्स मत देखो, फिर आप लोग अपनी टीम में प्लेयर को अहमियत देके चलो। बाकी मैचअप्स को देखते हुए लगता है कि नीतीश राणा के चलने के चांसेस आज के मैच में थोड़े कम रहेंगे। अब देखो ये आएंगे वन डाउन या फिर सेकंड डाउन बैटिंग करने, भुवनेश्वर और यानसेन के सामने शायद इनको फेस ना करना पड़े, लेकिन मलिक, नटराजन और सुंदर के सामने इनको जरूर फेस करना पड़ेगा। मैक्सिमम जो चांस बनेंगे राणा के विकेट जाने के वो मेरे हिसाब से सुंदर या फिर नटराजन के सामने ज़्यादा हो सकते हैं, क्योंकि सुंदर आपको पता है कि राइट आर्म ओवर गेंदबाजी करेंगे, अगर थोड़ा बहुत स्पिन भी देखने को मिलेगा। नॉर्मली लेफ्ट हैंडेड बल्लेबाज के सामने राइट आर्म ओवर गेंदबाज का ज़्यादा यूज किया जाता है, तो वही अप्रोच के साथ में शायद यहाँ पे आपको हैदराबाद की टीम जाती हुई दिखेगी, या फिर भैया मार्करम भी नीतीश राणा के सामने गेंदबाजी जरूर करेंगे, क्योंकि मार्करम भी आपको राइट आर्म ओवर ब्रेक करते हुए दिखेंगे, वो भी ध्यान में रखना। तो नीतीश राणा के चलने के चांसेस थोड़े से कम हो सकते हैं। उसके बाद में आगे चलते हैं। अगर आपने Vision11 को डाउनलोड नहीं किया दोस्तों, आपको नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, वहां से डाउनलोड कर सकते हो, अपना टीम बना सकते हो। पचास हज़ार का आपको फ्री गिव अवे मिलेगा। इसी मैच में Vision11 पर जाकर फ्री में ज्वाइन करना। सबसे कम आपको इस प्लेटफॉर्म पर एंट्री फीस देखने को मिलती है भाई। अदर ऐप्स में आप लोग जहाँ पे पाँच सौ पंद्रह का कॉन्टेस्ट पाँच सौ पचहत्तर में ज्वाइन करते हो ना, वो आपको Vision11 पर सिर्फ पाँच सौ पंद्रह में मिलेगा। यानी कि एक कॉन्टेस्ट जो कि पाँच सौ पंद्रह का रहेगा, वहाँ पे आपके सिक्सटी रुपीज़ वैसे भी बच जाएंगे, वो ध्यान में रखना। बाकी पचास लाख की जो आपको यहाँ पे मेगा ग्रैंड लीग देखने को मिल जाएगी इसी मैच के अंदर। तो Vision11 का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जाके आप लोग डाउनलोड कर सकते हो। यहाँ से बात करते हैं रिंकू सिंह की, जो कि नेक्स्ट बल्लेबाज रहेंगे। बाकी किसी के सामने उतना कुछ खेस जो गेंदे हैं वो नहीं खेली। नटराजन के सामने सिर्फ एक बार आउट आउट हो चुके हैं। उसके बाद में नीचे आएंगे रसल के सामने। रसल की बात करते हैं, भुवनेश्वर के सामने एक बार आउट हुए, मलिक के सामने आउट हुए नहीं है, नटराजन के सामने एक बार आउट हुए, बाकी किसी गेंदबाज के सामने आउट नहीं हुए। तो एक चीज़ ध्यान रखना, जो रसल के चांसेस रहेंगे इस मैच में भाई देखो विकेट जाने के वो मेरे हिसाब से या तो भुवनेश्वर कुमार के सामने या फिर नटराजन के सामने, क्योंकि इन्हीं दोनों गेंदबाजों के सामने अब तक ये अपना विकेट दे चुके हैं, ठीक है। बाकी देखो रसल अब तक टोटली फ्लॉप देखने को मिला है, ठीक है, और हर बंदा हो सकता है इनको आज के मैच में टीम से ड्रॉप करेगा, लेकिन भाई आज के मैच में आप लोग अपनी टीम में एज ए यूनिक रख सकते हो। स्पेशली कब जब यहाँ पे कोलकाता की टीम पहले बल्लेबाजी करने आएगी ना, तो रसल आप लोग टीम में ले सकते हो, और अगर कलकत्ता सेकंड बल्लेबाजी करेगी तो आप लोग इसको टीम से ड्रॉप भी कर सकते हो, क्योंकि मान लीजिए अगर SRH ने पहले बैटिंग करते हुए बड़ा स्कोर नहीं किया ना, तो फिर शायद रसल की बैटिंग भी ना आए, तो वो ध्यान में रखना, ठीक है। तो उस केस में क्या होगा, रसल आपके शायद ज़्यादा काम ना आए, लेकिन अगर पहले बल्लेबाजी KKR करेगी तो रसल के साथ में आप लोग जरूर जाओगे, ठीक है। तो कलकत्ता की साइड से जो भी इंपॉर्टेंट प्लेयर है भाई पूरे मैचअप्स आपको दिखा दिए। नीचे चलते हैदराबाद के बल्लेबाजों की बात करेंगे। सबसे पहले मयंक अग्रवाल उमेश के सामने दो बार आउट हो चुके, उसके बाद में सुनील नरेन के सामने दो बार, चक्रवर्ती के सामने एक बार, ठाकुर के सामने एक बार और रसल के सामने दो बार आउट हो चुके। अब रसल ने देखो अब तक एक भी मैच में गेंदबाजी करी नहीं है, क्यों कोलकाता की टीम इनसे गेंदबाजी नहीं करवा रही वो तो भाई वो जाने, हमें कुछ नहीं पता है, ठीक है। लेकिन आप लोग मैचअप्स देख पाओगे ऑलरेडी यहाँ पे रसल भी दो बार इनको आउट कर चुके, तो मयंक अग्रवाल के आंकड़े एक बार फिर से आपको थोड़े से खराब देखने को मिलेंगे, यानी कि इस मैच में कहीं ना कहीं अग्रवाल के चलने के चांसेस आज के मैच में और ज़्यादा आपको कम देखने को मिल जाएंगे, तो आप लोग अपनी टीम से ड्रॉप भी कर सकते हो।
लेकिन अकॉर्डिंग टू परफॉर्मेंस अगर सिलेक्शन के हिसाब से देखा जाएगा, सिलेक्शन इनका वैसे भी कम रहेगा, तो रिस्क लेकर टीम में पिक करना चाहो तो कर सकते हो। मैचअप्स के अकॉर्डिंग तो बॉस इनको टीम से ड्रॉप करना ही बिल्कुल बनता है, ठीक है। मार्करम की बात करेंगे जो कि मेन प्लेयर रहेंगे हैदराबाद की साइड से। उमेश के सामने एक बार आउट हुए, नरेन के सामने एक बार, शार्दुल ठाकुर के सामने एक बार और रसल के सामने एक बार ऑलरेडी आउट हो चुके हैं। लेकिन टैलेंटेड प्लेयर है, ज़्यादा मैं इनके मैचअप्स के ऊपर फोकस करूंगा नहीं, मेरी टीम में आपको मार्करम जरूर देखने को मिल जाएंगे, इतना कहूंगा। मैचअप्स के अकॉर्डिंग आप लोग देख पाओगे मार्करम भैया आपको कम से कम सेकंड डाउन बैटिंग करते हुए देखेंगे। अब सेकंड डाउन बैटिंग करेंगे तो डिपेंड करता है कि इनके जो विकेट्स रहेंगे वो किस पोजीशन पे जाके गिरेंगे, ठीक है। अगर मान लीजिए अर्ली विकेट गिरते तो हो सकता है यहाँ पे इनको जो है उमेश को उमेश को तो चलो नहीं भी फेस करना पड़ेगा, लेकिन शार्दुल ठाकुर जो कि मिडल में गेंदबाजी करेंगे, चक्रवर्ती और सुनील नारायण, ये मेरे हिसाब से तीन गेंदबाज इंपॉर्टेंट रहेंगे मार्करम के सामने। अब किस पोजीशन पर जाके मार्करम भाई मैच की क्या सिचुएशन रहेगी और किस प्रकार बैटिंग करेगा उस हिसाब से देखो देखा जाएगा कि भाई इसका विकेट किस गेंदबाज के सामने जा सकता है, ठीक है। तो वो ध्यान में रखना। बाकी पूरे मैचअप सभी आप लोग देख पाओगे। नीचे जो मेन प्लेयर है राहुल त्रिपाठी की बात करते हैं, ठीक है, बंदा तगड़ी फॉर्म में है और यहाँ पे केकेआर के गेंदबाजों के सामने भी इसकी फॉर्म काफी बढ़िया होती है, क्योंकि मेन जो चीज़ है ठाकुर के सामने सिर्फ एक बार आउट हुए और रसल के सामने दो बार आउट हुए। रसल ने गेंदबाजी अब तक करी नहीं है। बाकी उमेश के सामने फर्गूसन, सुनील नरेन या फिर चक्रवर्ती के सामने अब तक आउट हुए नहीं है। तो आज के मैच में एक बार फिर से राहुल त्रिपाठी के चलने के चांसेस थोड़े ज़्यादा रहेंगे। बाकी स्पिन के सामने आपको त्रिपाठी काफ़ी अच्छी बैटिंग करता हुआ दिखेगा और इनके जो मेन दो स्पिनर्स रहेंगे वो सुनील नरेन, वरुण चक्रवर्ती, और अगर यहाँ पे सुयास के साथ में टीम जाएगी तो मेरे हिसाब से सुयास भी आपको गेंदबाजी करते हुए दिखेंगे। लेकिन त्रिपाठी के आंकड़े मुझे काफ़ी बढ़िया देखने को मिले। रसल से अगर गेंदबाजी नहीं कराएगी तो वहाँ पे भी थोड़ी इनको प्रॉब्लम नहीं होगी, क्योंकि एकमात्र गेंदबाज आंद्रे रसल है जो कि इनको दो बार ऑलरेडी आउट कर चुका है। लेकिन मेन प्लेयर है त्रिपाठी, आपकी टीम में जरूर होना चाहिए। उसके बाद में क्लासेन की बात करते हैं। ठाकुर के सामने एक बार आउट हुए, बाकी किसी गेंदबाज के सामने अब तक आउट हुए नहीं है। तो अब देखो दोस्तों पूरे मैच आपके सामने, चाहे वो भैया हैदराबाद के जो मेन बल्लेबाज है उनकी बात हो या फिर केकेआर के बल्लेबाजों की बात हो, आप लोग एक एक प्लेयर के मैचअप्स पूरे बढ़िया तरीके से देख सकते हो और इसी बेस पे आपको अपनी टीम बनानी है। स्पेशली आपकी ग्रैंड लीग की जब टीम बनाओगे ना, आपकी बहुत हेल्प होगी भाई इन मैचअप से। इस चीज़ के ऊपर आप लोग बिल्कुल भरोसा करके चलना, ठीक है। अब थोड़ा सा रिस्क तो आपको लेकर चलना पड़ेगा, बिल्कुल आप लोग सेफ खेलने की सोचोगे तो मेरे हिसाब से वहाँ पर तो बॉस देखो बात बनेगी नहीं। पूरे मैचअप्स देख सकते हो एक एक प्लेयर के। बाकी ये जो वेन्यू के स्टैट्स है, प्लेयर के स्टैट्स है, ये ऑलरेडी मैं आपको पहले मैं जो फर्स्ट वीडियो मैंने कवर करी थी उसके अंदर मैं आपको बता ही चुका हूँ, तो वो वीडियो भी आप लोग एक बार जरूर से वॉच कर लेना, ठीक है। पूरे मैचअप्स आपको दिखा दी, अभी आप लोग अपना अपने हिसाब से टीम कॉम्बिनेशन बना सकते हो। मैं ऑलरेडी आपको टीम बता चुका हूँ पहली वीडियो में, लेकिन जो फाइनल टीम रहेगी अगर चेंजेस करने पड़ेंगे टेलीग्राम पर आपको टॉस के बाद अपडेट कर दूंगा, इसी वीडियो के comment सेक्शन और आपको डिस्क्रिप्शन में दोनों जगह पर टेलीग्राम का लिंक मिलेगा, जरूर आप लोग ज्वाइन कर लेना। जो भी इंपॉर्टेंट चीज़ें रहेंगी सारी आपको टॉस के बाद टेलीग्राम पे मिल जाएगी। उम्मीद करता हूँ दोस्तों वीडियो आपने कंप्लीट वॉच किया होगा। भाई पसंद आए ना तो यार वीडियो को लाइक जरूर कर देना, चैनल सब्सक्राइब कर लेना, नोटिफिकेशन बेल ऑन कर लेना, किसी भी मैच की वीडियो आपको मिस नहीं करनी है। मिलते हैं दोस्तों फिर अगले मैच की वीडियो में। उम्मीद करता हूँ आप लोग इस मैच में एक बढ़िया टीम कॉम्बिनेशन बनाओगे और आपकी टीम अच्छा परफॉर्म जरूर करेगी।